नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज हम सीखने वाले हैं 5 सबसे अच्छी खुजली की दवा के बारे में कि जिसमें प्रॉब्लम ये होता है कि आपके शरीर के ऊपर तेज खुजली होती है। फिर सेकंड हम देखें तो वहाँ पे लालिमा मतलब कि Redness देखने को मिलती है। तीसरी कंडीशन देखें तो त्वचा की सूजन हो जाती है, मतलब कि वहाँ पे इन्फ्लेमेशन देखने को मिलता है। चौथा कंडीशन हो जाता है कि खुजली एवं सूखापन मतलब कि त्वचा जो है वो ड्राई हो जाती है, ड्राइनेस देखने को मिलती है। और फिर हम देखें तो रक्त बहना मतलब कि जहाँ पे आप ITCHING करते हैं फिर वहाँ से ब्लड आना जो है वो शुरू होता है। तो ये मेन सिम्टम्स बन जाते हैं आपको जब खुजली होती है या फिर उस टाइप के ITCHING रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं। तो उसके इलाज के लिए कौन से 5 सबसे अच्छी दवाइयाँ हैं उसकी हम स्टडी करेंगे आज के लेक्चर में और जानेंगे कि किस तरह से आप ITCHING का जो है इलाज कर सकते हैं। तो ऐसे ही आपको डिटेल में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं कि जिसमें आप बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखते हैं मेडिसिन कोर्स के अंदर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे। तो अब समझते हैं ITCHING के बारे में। तो ITCHING मतलब कि ऐसे कंडीशन के जिसके अंदर स्पेशली ये होता है कि आपको जो वो ITCHING के सेंसेशन होते हैं कि समझो कि आपको किसी जगह पे कोई सूजन देखने को मिल रही है तो आ, या फिर किसी भी तरह से स्किन डैमेज हुई तो वहाँ पे ITCHING के सेंसेशन जो है वो होते हैं। और उसके कारण क्या होता है कि वहाँ पे फिर आप समझो कि ITCHING करते हैं तो वो जगह पे Redness हो जाता है, सूजन जैसा हो जाता है, या फिर वहाँ से रक्त जो है वो आना शुरू हो जाता है, मतलब कि ब्लड आना शुरू हो जाता है। तो उसको ट्रीट करने के लिए कौन सी दवाइयाँ यूज़ की जाती है तो वो हम जानेंगे। तो रीजंस क्या होते हैं ITCHING के, तो बहुत सारे रीजंस होते हैं। पहला एक रीज़न होता है कि आपकी जो स्किन है वो ड्राई हो गई है या फिर कोई इम्यून सिस्टम रिलेटेड कोई डिस्टर्बेंस हुआ है आपके शरीर के अंदर। सेकंड हम देखें तो एक्जिमा की समझो की कंडीशन है, सोराइसिस की कंडीशन है, या फिर आपकी स्किन ड्राई हो चुकी है तो उसके कारण भी आपको ITCHING के सेंसेशन हो सकते हैं। तीसरा हम देखें तो इरिटेटिंग कोई केमिकल्स, मतलब कि कोई ऐसे कोई केमिकल के आप कांटेक्ट में आए हैं कि उसके कारण भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर कोई कॉस्मेटिक की आपको अचानक से एलर्जी हो गई कि आप कोई कॉस्मेटिक प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं और वो आपको सूट नहीं हो रहा, उसकी एलर्जी हो गई तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। या फिर कोई दूसरे ऐसे सब्सटेंस जैसे कि जैसे कि समझो कि कोई पैरासाइट से कोई बैक्टीरिया है या फिर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, कोई फूग है, कोई पिन वॉर्म्स है, स्कैबीज वगैरह है, तो उनके इन्फेक्शन के कारण भी आपको ITCHING जैसा हो सकता है। तो ITCHING जो है वो एक सिम्टम है, कोई बीमारी नहीं है कि शरीर में कोई ऐसा इन्फेक्शन वगैरह हुआ है या फिर कोई एलर्जिक रिएक्शंस हो जाती है तो वहाँ पे ये एक ITCHING जो है वो एक सिम्टम बनता है। प्रेगनेंसी के दौरान भी कई बार ITCHING के सेंसेशन होते हैं। फिर लीवर, किडनी या फिर कोई थायराइड डिसीज है पेशेंट को तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। कुछ कैंसर है जैसे कि कैंसर के ट्रीटमेंट्स के दौरान कुछ दवाइयों के साइड इफेक्ट्स के तौर पे भी आपको ऐसा हो सकता है। फिर समझो कि आपकी नर्वस सिस्टम पे असर हुआ है उसके कारण भी ये हो सकता है। और डायबिटीज़ के कुछ केसेस है या फिर किसी को एलर्जन, कोई सी भी एलर्जी के, समझो कि आपको डस्ट की एलर्जी है, डस्ट के कांटेक्ट में आते हैं तो आपको तुरंत जो है वो ITCHING जो होना शुरू हो जाएगी, या फिर कोई पोलन के कांटेक्ट में आता है या फिर कोई भी ऐसी चीज़ की जिसके आपको एलर्जी है उसके कांटेक्ट में आने से भी आपको ITCHING हो सकती है। तो सिम्टम्स जैसे हमने आगे भी डिस्कस किया कि स्किन के ऊपर कई बार क्रैक्स पड़ जाते हैं, स्किन ड्राई हो जाती है, वहाँ पे बम्प्स देखने को मिल सकते हैं, ब्लिस्टर जैसा डेवलप हो सकता है, स्किन लाल हो जाती है, या फिर आपको इरिटेशन जैसा फील होता है, कई बार जलन जैसा भी महसूस होता है ITCHING के कारण। और ये ऐसा नहीं कि शरीर के किसी भी पार्ट पे ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो उसके ट्रीटमेंट के हम कुछ ऑप्शंस देखें। सबसे पहले दवाइयों के पहले जो कुछ घरेलू उपचार होते हैं या फिर जो होम रेमेडीज़ की हम बात करते हैं, तो उसके तौर पे आप कोल्ड कॉम्प्रेस कर सकते हैं, मतलब कि जो बर्फ़ होती है वो बर्फ़ वहाँ पे आप लगा सकते हैं कि जिससे आपकी ITCHING जो है वो कम हो सकती है। फिर सेकंड ऑप्शन बनता है कोई मॉइस्चराइजिंग लोशन आप लगाओ कि समझो कि स्किन ड्राई हो गई है और ड्राई स्किन के कारण ITCHING हो रही है, तो वहाँ पे पेशेंट मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगा सकता है या फिर लोशन लगा सकता है। फिर ल्यूकवार्म या फिर ओट मिल्क का जो बाथ लिया जाता है वो एक होम रेमेडीज के तौर पे कर सकता है। फिर नीम लीफ का जो एक्सट्रेस है, मतलब कि नीम के पत्ते हैं आपके पास, उसको पानी में डालो और उसको उबालो, तो जो पानी तैयार होता है उससे समझे कि पेशेंट रेगुलर जो है वो नहाता है तो उससे भी एक एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी मिलती है। और अगर कोई बैक्टीरिया के कारण या फिर कोई फूक के इन्फेक्शन के कारण आपको ITCHING हो रही है तो वो ITCHING जो है वो कम हो सकती है। फिर कोई मेडिकेटेड सोप से नहाने से, लाइक समझो कि आपको नीम के साबुन से ही आप नहाते हैं, या फिर आप एलोवेरा कंटेनिंग जो नीम होता है, नीम और एलोवेरा के कॉम्बिनेशन वाले भी साबुन आते हैं, या फिर कोई मेडिकेटेड की जैसे कीटोकोनाजोल का सोप है, क्लोट्राइमाजोल का कोई सोप है, तो ऐसे एंटी फंगल मेडिकेशंस के सोप से नहाने से भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। फिर ओवर द काउंटर हाइड्रोकॉर्टिसोन्स के जो क्रीम्स आते हैं और एंटीहिस्टामाइंस के टैबलेट। तो अब जानते हैं पांच बेस्ट मेडिकेशंस। तो सबसे पहले रहता है ऑप्शन सल्फर का, कि सल्फर के पास एक ऐसी एक प्रॉपर्टी की जिससे आपकी ITCHING जो है वो ये कम करा सकता है। फिर स्किन इन्फेक्शंस को भी वो जो है वो ट्रीट करता है कि जिसके कारण आपको जो है वो ITCHING हो रही है, मतलब कि जो रीज़न है वो रीज़न के ऊपर ये टारगेट करता है। सल्फर कंटेनिंग जो मेडिकेशंस आती है वो कैलेमाइन लोशन यहाँ पे एक ऑप्शन बन सकता है, antihistamines, anti fungal and OTC cream and ointment. तो शुरुआत करते हैं सल्फर कंटेनिंग प्रोडक्ट से। तो यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख रहे हैं कि कई बार जो स्कैबिस के कारण भी समझो कि ITCHING हो रही है, या फिर रोसासे की जो कंडीशन होती है स्किन के ऊपर ब्लिस्टर्स बन जाते हैं, Redness जैसा हो सकता है, हो जाता है, तो ऐसे कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए सल्फर कंटेनिंग प्रोडक्ट्स काफ़ी यूजफुल साबित होती है। जैसे कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख रहे हैं तो एक है सल्फर का ऑइंटमेंट है, किसी भी ब्रांड का आपको ऑइंटमेंट मिल सकता है। फिर जख्मे रूस करके प्रोडक्ट है कि जिसको पिंक ऑइंटमेंट कहा जाता है, तो वो भी आप लगा सकते हैं।
और सल्फर एंड सैलिसिलिक एसिड का कॉम्बिनेशन वाला सोप अवेलेबल होता है कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि ये सोप का ऑप्शन होगा, ये ऑइंटमेंट है और यहाँ पे भी एक ये पिंक ऑइंटमेंट जो है वो पेशेंट यूज़ कर सकते हैं। तो ये होगा एक सल्फर कंटेनिंग प्रोडक्ट्स और ये खासकर सेफ होती है। आ, कुछ होम्योपैथिक के तौर पे भी आप उसको यूज़ कर सकते हैं। सेकंड आता है कैलेमाइन लोशन। तो समझो कि ITCHING जहाँ पे हो रही है वहाँ पे अफेक्टेड एरिया पे पेशेंट जो है वो कैलेमाइन लोशन लगा सकता है कि उसके बहुत सारे यूजेस हैं, जैसे कि आपको एक्जिमा के कारण समझो कि खुजली हो रही है, इम्पेटिगो के कारण हो रही है, सनबर्न मतलब कि धूप में स्किन जो है वो ख़राब हो जाती है उसके कारण ITCHING हो रही है, कोई सी डर्मेटाइटिस के कारण हो रहा है, वेरिकोस अल्सर्स के कारण या फिर सोराइसिस के कारण है, तो सभी में ये आपको फ़ायदा देता है। तो ये करता क्या है कि किसी एलर्जी से आपको ITCHING हो रही है कि जैसे यहाँ पे आप देखो कि कोई इंसेक्ट बाइट हुआ है और इसके कारण यहाँ पे सूजन जैसा हो गया है और वहाँ पे फिर आपको ITCHING होगी। उसी तरह से आप देखो इस तरह से स्पॉट्स बन गए हैं स्किन के ऊपर या फिर आपको इस तरह से ITCHING के सेंसेशन हो रहा है, तो ये सभी को ट्रीट करेगा ये और कैलेमाइन लोशन। फिर ये लगाने से फ़ायदा ये होता है कि आपको ITCHING भी कम करता है, स्किन को भी प्रोटेक्ट करता है और दूसरा कि ये एक कूलिंग सेंसेशन जैसा देखा मतलब कि कई बार क्या होता है कि जलन जैसा होता है कि जब आप किसी जगह पे काफ़ी ITCHING कर लेते हैं तो उसके बाद आपको क्या होता है कि जलन जैसा होता है, तो वो जलन को भी ये कैलेमाइन लोशन जो है वो कम करता है। तो ये दो ऑप्शन आपके पास बन गए, एक सल्फर वाला या फिर कैलेमाइन लोशन का, कि जो आप बाहर से लगा सकते हैं। अब बात करते हैं तीसरा ऑप्शन एंटी हिस्टेमाइंस का, कि जो पेशेंट टैबलेट के तौर पे उनको खा सकते हैं। तो एंटी हिस्टेमाइन में बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं। तो ये एक पूरा एक मेडिसिन का क्लास है एंटी हिस्टेमाइन के, जो एलर्जिक रिएक्शंस को भी ट्रीट करता है। कि कई बार ITCHING होने का रीज़न ये होता है कि कोई एलर्जी हुई है और एलर्जी के दौरान क्या होता है कि हिस्टेमाइन नाम का एक केमिकल रिलीज होता है और हिस्टेमाइन के पास ऐसी प्रॉपर्टी होती है कि वो जब जहाँ पे रिलीज होता है तो आपको ITCHING जैसा फील होता है, वहाँ पे सूजन हो जाती है, तो उसको कम करता है। जैसे कि ब्रोमफिनाइरामाइन है, सेट्रिजिन है, लिवोसेट्रिजिन है, क्लोरफिनारामाइन है, क्लेमास्टिन है, डाइफेनहाइड्रामाइन है, फैक्सोफिनाडिन है और लोराटाडिन है। तो इनमें से कोई भी एक जो है वो आपको सूट हो रही हो कि जो भी मेडिकेशन पेशेंट को सूट हो रही है, समझो कि आपको एविल 25 सूट हो रही है, फैक्सोफिनाडिन सूट हो रही है या फिर एविल का ये फिनाइरामाइन मेलेट नाम का जो सिरप है वो सूट हो रहा है, तो कोई भी पेशेंट एक ले सकता है अपने डॉक्टर के सलाह के अकॉर्डिंग टू। फिर ऑप्शन बनता है फंगल एंटी फंगल मेडिसिन का, कि कई बार ITCHING जो है वो फंगल इन्फेक्शंस के कारण हो रही है। तो अगर आपका डायग्नोसिस होता है और पता चलता है कि ये एक फंगल इन्फेक्शन कि जैसे कि दाद हो चुका है, खाज हो चुका है, खुजली उसके कारण हो रही है, कि जैसे कि रिंग वॉर्म्स की कंडीशन हम कहते हैं, या फिर कोई फंगल इन्फेक्शन हुआ है आपके स्किन के ऊपर, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि एंटी फंगल है, मिकोना मिकोनाजोल का ये क्रीम है। फिर उसके अलावा बहुत सारे हैं कि जैसे कि क्लोट्राइमाजोल का क्लोसिफ आता है, इकोनाजोल है, कीटोकोनाजोल है, ऑक्सीकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल है, इट्राकोनाजोल, वोरिकोनाजोल, तो बहुत सारे एंटीफंगल ऑप्शंस बनते हैं। तो इनमें से कोई भी एक पेशेंट जो है वो ले सकता है। फिर बात आती है ओटीसी क्रीम की। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि जो बैटनोवेट की जो क्रीम है वो भी लगा सकता है पेशेंट, और नीचे जो आप देख रहे हैं वाइट फील्ड ऑइंटमेंट है वो भी काफ़ी अच्छा और असरदार साबित होता है कि जब ये एलर्जिक रिएक्शंस हो रही है और उसके कारण ITCHING हो रही है। तो उसमें एक और ऑप्शन है बीटेक्स का भी ऑप्शन यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बीटामेथासोन के जो क्रीम है, वाइट ऑइंटमेंट है या फिर वाइट फील्ड ऑइंटमेंट। तो वाइट ऑइंटमेंट के तौर पे आप बीटेक्स का ऑप्शन देख सकते हैं, और वाइट फील्ड ऑइंटमेंट के जिसके अंदर कंटेंट रहता है benzoic acid and salicylic acid, तो ये भी सबसे अच्छा। तो ये पांच हो गए बेस्ट ऑप्शन। अगर इससे भी किसी को ठीक नहीं हो रहा तो कुछ और ऑप्शंस बनते हैं। कोल्ड कॉम्प्रेस का जैसे मैंने शुरुआत में आपको बताया था कि जो बर्फ़ है उसको किसी पाउच में आप भर लो, या फिर कोल्ड कॉम्प्रेस की जो थैली आती है उसके अंदर आप बर्फ़ को भर लेते हैं और उससे जहाँ पे आपको ITCHING हो रही है वहाँ पे अच्छे से उसको जो वो सेक देते हैं, जैसे आप गर्म पानी से सेकते हैं उसी तरह से ये बर्फ़ से सेकना है वो जगह पे कि जिसको कोल्ड कॉम्प्रेस कहा जाता है। फिर मॉइस्चराइजिंग्स की जो अभी हमने बात की थी कि कोई भी मॉइस्चराइज़र पेशेंट लगा सकते हैं कि अगर उसको ड्राई स्किन का प्रॉब्लम है और ड्राई स्किन के कारण आपको ITCHING हो रही है। फिर ल्यूक वार्म या फिर ओट मिल्क के जो बात की कि जिसको हम जई का दलिया कहते हैं कि जिसको पानी में भिगोया जाता है और फिर उसका जो एक्सट्रैक्ट तैयार होता है, जो पानी तैयार होता है, उससे पेशेंट जो है नहाता है, तो ये एक ऑप्शन बनता है। और मेडिकेटेड सोप भी यूज़ करना जरूरी है कि अगर आपको ये प्रॉब्लम हो रहा है तो आप नहाने में ही एक हैबिट बना लो कि आप कोई मेडिकेटेड सोप यूज़ करो, जैसे कि कीटोकोनाजोल का सोप आता है, सेवलॉन आप यूज़ कर सकते हैं, क्लोट्राइमाजोल का सोप आता है, नीम का सोप आता है। तो जिनके पास एंटी फंगल एक्टिविटी रहती है, anti itching, skin moisturiser, antiseptic, antibiotic, fragrance वगैरह उसके अंदर इंग्रेडिएंट होते हैं। तो इस तरह से प्रॉपर ITCHING का इलाज हो सकता है। या फिर होम रेमेडीज़ के तौर पे जो हमने शुरुआत में बात की कि नीम है, उसके जो पत्ते हैं उसका पेस्ट बनाकर भी पेशेंट लगा सकता है, या फिर उसके पत्तों को पानी में डालो, उसको उबालो और वो पानी से नहा सकता है। एलोवेरा जेल आप लगा सकते हैं, या फिर बेस्ट एक ऑप्शन रहता है कोकोनट ऑयल कि ITCHING हो रही है तो वहाँ पे कोकोनट ऑयल भी एक काफ़ी अच्छा और असरदार साबित होता है और उसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं होते हैं। तो ऐसे ही डिटेल में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर डायरेक्टली हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं कि जहाँ पे आप अलग अलग लॉट लेक्चर नोट्स हमारे अटेंड कर सकते हैं, डिसीजन मेडिसिन रिलेटेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, और ये भी सब अफोर्डेबल प्राइस में आपको एक्सेस करने को मिलता है PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो व्हाट्सएप करें हमें nine zero one six three one two zero two zero पे। Good luck and all the best.